इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि zerodha में पहली बार शेयर्स को कैसे बाय करा जाता है, किन किन बातों का ध्यान रखना ज़रूरी होता है और कौन सी मिस्टेक्स आपको नहीं करनी चाहिए। एक एक स्टेप के बारे में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन देने वाला हूं। अगर अभी तक आपने zerodha में डीमैट अकाउंट ओपन नहीं किया है तो उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है और साथ ही zerodha में शेयर बाय करने से पहले आपको fund add करना पड़ता है। fund add कैसे करते हैं उस वीडियो का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स और आई बटन में मिल जाएगा। मैं हूं जीशान, आपका फाइनेंशियल एडवाइज़र, और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल business field. तो सबसे पहले आपको zerodha के ऐप को ओपन कर लेना है। आपको कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिलेगा। अब आपको इस सर्च वाले बॉक्स पर क्लिक कर देना है। आप जिस भी शेयर को बाय करना चाहते हैं उसका नाम आपको यहाँ पर टाइप कर देना है। जैसे मुझे आईटीसी का शेयर बाय करना है, सो मैं यहाँ पर टाइप कर देता हूँ आईटीसी। अब यहाँ पर आपको एक आईटीसी एनएससी का दिखाई दे रहा है और दूसरा बीएसई का दिखाई दे रहा है। आपको बता दूं कि शेयर ट्रेडिंग के लिए मेनली दो एक्सचेंज हैं, एक है एनएससी और दूसरा है बीएसई। एनएससी का फुल फॉर्म होता है नेशनल स्टॉक एक्सचेंज और बीएसई का फुल फॉर्म होता है बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज। आप दोनों में से किसी भी एक्सचेंज से शेयर बाय कर सकते हैं। मैं एनएससी के थ्रू आईटीसी के शेयर को बाय करना चाहता हूं, सो मैं यहाँ बीच में क्लिक कर दूंगा। अगर इस प्लस वाले निशान पर आप क्लिक करेंगे तो यह वॉच लिस्ट में ऐड हो जाएगा। फिर आप वॉच लिस्ट में जाकर इसे बाय कर सकते हैं। चलिए मैं आपको इसे करके दिखा देता हूँ। देखिए, अगर मैं बीच में क्लिक करता हूँ तो यहीं से मुझे बाय करने का ऑप्शन मिल रहा है और अगर मैं इस प्लस वाले निशान पर क्लिक करता हूँ और बैक आता हूँ तो देखिए ये आईटीसी का शेयर मेरे वॉच लिस्ट में ऐड हो गया है। और अब मैं अगर यहाँ पर क्लिक करता हूँ तो यहाँ से भी मुझे बाय करने का ऑप्शन मिल रहा है। दोनों ही तरीक़ों से आपको बाय करने का ऑप्शन मिल जाएगा। कोई भी शेयर बाय करने से पहले आपको उसका एनालिसिस ज़रूर करना चाहिए। आप इसे अगर ऊपर की तरफ थोड़ा सा स्क्रॉल करेंगे तो आपको इस शेयर की डिटेल्स शो होने लगेंगी। इसकी मार्केट डेप्थ यहाँ से देखने को मिल जाएगी, यानी ब्लू कलर में मुझे वो नंबर्स दिखेंगे जो इस समय अवेलेबल हैं इस शेयर को ख़रीदने के लिए, यानी कितनी क्वांटिटी में ऑर्डर प्लेस हो रहे हैं ख़रीदने के लिए और उसका क्या प्राइस कोट हो रहा है। और रेड कलर में आपको दिखेगा कि कितने लोग इस शेयर को सेल करना चाह रहे हैं, कितनी क्वांटिटी में सेल कर रहे हैं और कितने प्राइस में सेल कर रहे हैं। और जब आप इसे नीचे और स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पर आपको एक फंडामेंटल्स का ऑप्शन दिख रहा है। अगर आप फंडामेंटल्स पर क्लिक करेंगे तो इसके फंडामेंटल्स भी आपको देखने को मिल जाएगा। किसी भी शेयर को बाय करने से पहले उसका फंडामेंटल चेक करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। मैं भी इस चैनल पर शेयर का एनालिसिस करता रहता हूं। अगर आप भी फंडामेंटल एनालिसिस सीखना चाहते हैं तो आप मेरी वीडियोस को देख सकते हैं। अब फंडामेंटल्स को देखने के बाद जब आप इसे बैक करेंगे तो यहाँ पर टेक्निकल्स का ऑप्शन भी आपको दिखाई दे रहा है। टेक्निकल्स पर क्लिक करके आप इसके और भी डिटेल्स चेक कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर देखिए बेरिश है कि बुलिश है, ये शेयर बेरिश है कि बुलिश है, ये सारी चीज़ें यहाँ पर आपको देखने को मिल जाती है। सारी डिटेल्स चेक करने के बाद अब आपको इसे कट कर देना है और इसको ऊपर स्क्रॉल करेंगे और यहाँ पर आपको बाय वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। अब आपके सामने कुछ ऐसी स्क्रीन आ जाएगी। यहाँ सबसे ऊपर शेयर का नाम लिखा हुआ है। इसके बाद यहाँ लिखा हुआ है कि एनएससी में ये शेयर कितने का मिल रहा है और यही शेयर बीएसई में कितने प्राइस पर मिल रहा है। देखिए दोनों ही एक्सचेंज में जो शेयर के प्राइस है उसमें कुछ पैसों का ही फ़र्क रहता है। आप दोनों में से कोई भी सेलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ मैं एनएससी को ही सेलेक्ट रहने देता हूँ। अब यहाँ पर आपको चार ऑप्शंस मिल रहे हैं, रेगुलर, कवर, एएमओ और आइसबर्ग। फ़िलहाल आपको रेगुलर पर ही सेलेक्ट रहने देना है। अब यहाँ पर लिखा हुआ है क्वांटिटी, यहाँ पर आपको जितने शेयर्स बाय करने हैं वो फिल करना है। आपको सिखाने के लिए मैं सिर्फ एक शेयर बाय करना चाहता हूँ, सो मैं यहाँ पर वन ही रहने देता हूँ। आप चाहें तो आप इसे यहाँ पे क्लिक करके आप मान लीजिए आपको 10 क्वांटिटी बाय करनी है तो आप यहाँ पे 10 फिल कर सकते हैं। आपको 20 क्वांटिटी बाय करनी है तो यहाँ पे आप 20 फिल कर सकते हैं। लेकिन फ़िलहाल मुझे एक ही क्वांटिटी बाय करनी है आपको सिखाने के लिए, आपको एक प्रैक्टिकल नॉलेज देने के लिए, तो मैं यहाँ पर इसे वन ही टाइप कर देता हूँ। अब यहाँ प्रोडक्ट में दो ऑप्शन दिखाई दे रहे हैं। पहला ऑप्शन है इंट्राडे एमआईएस, मतलब इस शेयर को आप आज ही बाय करेंगे और आज ही मार्केट क्लोज होने से पहले ही आप इसे सेल कर देंगे। और अगर आप खुद से शेयर सेल नहीं करेंगे इंट्राडे में तो ये खुद ब खुद यानी ये ऑटोमेटिक ही सेल हो जाएगा, चाहे आपको प्रॉफिट हो या लॉस। दूसरा ऑप्शन है long term CNC. CNC का मतलब होता है कैश एंड कैरी, मतलब इस शेयर को आप एक दिन से ज़्यादा के लिए भी बाय करना चाहते हैं तो इस ऑप्शन के थ्रू आप इस शेयर को लंबे टाइम के लिए होल्ड कर सकते हैं। एक दिन, दस दिन, दो महीना, छः छः महीना, साल भर या उससे ज़्यादा समय के लिए भी आप इसे होल्ड कर सकते हैं सीएनसी के थ्रू। अगर आप शेयर मार्केट में नए नए हैं तो आपको इंट्राडे में बिल्कुल भी ट्रेड नहीं करना चाहिए, क्योंकि इसमें आपको लॉस होने के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं। आपको लॉन्ग टर्म में ही ट्रेड करना चाहिए। सीएनसी वाले ऑप्शन में आप कभी भी शेयर को सेल कर सकते हैं। सो मैंने यहाँ पर लॉन्ग टर्म को ही सेलेक्ट कर लिया है। अब यहाँ टाइप में कई सारे ऑप्शंस दिए हुए हैं। मार्केट है, लिमिट, एसएल मतलब स्टॉप लॉस और एसएलएम मतलब स्टॉप लॉस मार्केट। अब अगर आप मार्केट के ऑप्शन को सेलेक्ट करते हैं तो देखिए यहाँ पे प्राइस फिल करने को नहीं दे रहा है, मतलब अभी आईटीसी का मार्केट में जो प्राइस चल रहा है उसी प्राइस पर बाय होगा। जैसे अभी इसका प्राइस दो सौ छाछठ रुपये पंद्रह पैसे है, इसी मार्केट प्राइस पर ही इसे बाय करना हो तो आपको मार्केट वाला ऑप्शन चूज़ करना होगा। लिमिट वाले ऑप्शन को अगर आप चूज़ करते हैं तो देखिए यहाँ पर प्राइस फिल करने का ऑप्शन देने लगा है। लिमिट का मतलब यह होता है कि जैसे अभी आईटीसी के शेयर का प्राइस दो सौ छाछठ रुपये बीस पैसे हैं, पर आप चाहते हैं कि इस शेयर को आप तभी बाय करेंगे जब इसका प्राइस दो सौ छाछठ रुपये से नीचे आकर दो सौ साठ रुपये हो जाएगा, तो यहाँ पर आपको प्राइस फिल कर देना। जैसे मैं यहाँ पे फिल कर देता हूँ दो सौ साठ रुपये। स्टॉप लॉस और सेट टारगेट को अभी ऑफ ही रखना है। इसको मैं अगर मोर पर क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर देखिए वैलिडिटी का ऑप्शन दिखाई दे रहा है। इसमें आपको आईओसी को ही सेलेक्ट करना है। आईओसी का मतलब होता है इमीडिएट और कैंसिल, मतलब आपका ये ऑर्डर या तो तुरंत एग्जीक्यूट हो जाएगा, मतलब शेयर तुरंत बाय हो जाएगा, या फिर कैंसिल हो जाएगा। आपको आईओसी ही सेलेक्ट रखना है। अभी मैं आपको सिंपल तरीके से शेयर बाय करना सिखा रहा हूं ताकि आपको बेसिक तरीके से शेयर बाय करना आ जाए। फ़िलहाल इसे मैं मार्केट प्राइस पर ही बाय करना चाहता हूं, सो मैंने मार्केट को चूज़ कर लिया है और आईओसी पर भी क्लिक रहने दिया है। इसके बाद आपको स्वाइप टू बाय पर स्वाइप कर देना है। देखिए ये ऑर्डर कंप्लीट हो चुका है। अब यहाँ ऑर्डर पर क्लिक करके आप अपने ऑर्डर को देख सकते हैं। एग्जीक्यूट के अंदर आपको ये ऑर्डर दिखाई दे रहा है, मतलब ये ऑर्डर बाय हो चुका है। अब हमें देखना है कि हमें इस शेयर पर कितना प्रॉफिट या लॉस हो रहा है, तो हमें यहाँ पे पोर्टफोलियो पर क्लिक करना है और पोर्टफोलियो में क्लिक करने के बाद हमें पोजीशंस में आना है और देखिए यहाँ पर हमें टोटल पी एंड एल यानी कि प्रॉफिट एंड लॉस दिखाई दे रहा है। अब आपको प्रॉफिट हो रहा है या लॉस हो रहा है, इसका सिंपल सा तरीका ये है कि जितने में आपने शेयर बाय किया है, जब प्राइस उससे ऊपर जाएगा तो आपको प्रॉफिट होगा और जब आपने जितने में शेयर बाय किया उससे प्राइस नीचे जाएगा तो आपको लॉस होगा। जैसे देखिए यहाँ पे मुझे 10 पैसे का प्रॉफिट दिखाई दे रहा है। तो उम्मीद करते हैं कि zerodha में आपको पहली बार शेयर्स कैसे बाय करना है ये आपको बहुत अच्छी तरीके से समझ में आ चुका होगा। फिर भी अगर आपके माइंड में कोई कंफ्यूजन है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो में आपको बताऊंगा कि zerodha में आप शेयर कैसे सेल कर सकते हैं। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों में इसे ज़रूर शेयर करें और business field को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलें, क्योंकि इसका कोई पैसा भी नहीं पड़ता है और आपको बहुत सारी अच्छी अच्छी इन्फॉर्मेशन मिलती रहेंगी। आज के लिए बस इतना ही। जय हिंद।